यस गाइस, फाइनली आप सभी का इंग्लिश का पेपर यानी कि 10th class board का इंग्लिश का पेपर वायरल हो गया है और बहुत ही वायरल जा रहा है क्योंकि हर एक छात्र चाहता है उन्हें आउट ऑफ मार्क्स मिले। तो चलिए पूरा पेपर आपको देख लेना है और कौन से टॉपिक है जो कि आपको एज इट इज़ रट लेना है, साथ में कौन सा राइटिंग स्किल का पार्ट है और कौन कौन से टॉपिक आपको एज इट इज़ आने वाले हैं, साथ में कुछ पैराग्राफ्स है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके बोर्ड एग्जाम में रहने वाले हैं, साथ में राइटिंग स्किल का पार्ट और आप सभी का यहाँ पर जो ग्रामर का पार्ट है वह आपको यहाँ पर बताया जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन टिक मार्क करके दिए जाएंगे। साथ में आप देख सकते हो यहाँ पर टेबुलर और टेबल के फॉर्म में जो क्वेश्चन आएंगे उसे भी आपको कैसे सॉल्व करना है और आपको कम टाइम में किस टाइप यहाँ पर पेपर सॉल्व करना है। साथ में आप देखिए यहाँ पर मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन आपको मिल रहा होगा जो कि कितने क्वेश्चन है और कौन से क्वेश्चन को कितने मार्क्स दिए हैं, साथ में कौन से क्वेश्चन का आंसर आपको कितना लिखना है यह भी आपको बताया जाएगा। पूरा पेपर आप देख सकते हो लगभग 19 पेज का पीडीएफ है। ये पीडीएफ भी आपको डाउनलोड करने को मिल जाएगा, किस टाइप आपको डाउनलोड करना है। और हाँ, इस जो आपको यहाँ पर पेपर देख रहा है इस पेपर का जो आंसर वाला पीडीएफ है, ठीक है, आंसर वाला पीडीएफ है वह भी आपको डाउनलोड करने को मिल जाएगा। तो वीडियो अंत तक देखिएगा, सब कुछ आपको इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड होता रहेगा। और हाँ, फर्स्ट टाइम आप वीडियो वॉच कर रहे हो तो वीडियो को लाइक करके ज़्यादातर स्टूडेंट के पास यह वीडियो शेयर करिएगा ताकि उन्हें भी आउट ऑफ मार्क्स मिलने में आसानी हो सके। साथ में आप देखिए यहाँ पर मैं आपको नेक्स्ट बताने वाला हूँ कि पीडीएफ आपको किस प्रकार डाउनलोड करना है। तो चलिए पेपर देख लेते हैं किस टाइप आपको पेपर आने वाला है और कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो पेन और पेपर लेके आप बैठ जाइए या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट निकाल सकते हो, वैसे पीडीएफ आपको मिलने वाला है। और हाँ गाइज, आपको इस चैनल के माध्यम से हर एक आने वाले आपके पेपर, चाहे टेंथ बोर्ड हो या फिर ट्वेल्थ बोर्ड हो, आपको इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड होते हैं। तो आप सभी यहाँ पर जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और टेलीग्राम पर जुड़ जाइए। तो चलिए ज़्यादा देर न करते हुए सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं सेक्शन वन। आप देखिए सेक्शन वन सबसे पहले आपका ग्रामर का है, लैंग्वेज स्टडी, ठीक है ना। तो आप देखिए क्वेश्चन वन ए में आपको मिल रहा है यहाँ पर डू एज डायरेक्टेड। हर एक पेपर में आपको डू एज डायरेक्टेड आएगा। आप क्वेश्चन इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर डू एज डायरेक्टेड में आपको लगभग चार मार्क्स के लिए डिफरेंट फोर यहाँ पर आपको यहाँ पर जो स्टेटमेंट है आपको दे रखे है, ठीक है। थोड़ा वीडियो बड़ा होगा बट इंपॉर्टेंट है आप सभी को, चाहे आप स्पीड बढ़ा कर देखिए बट पूरा वीडियो वॉच करिएगा, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। मैं पूरा पेपर आपको शॉर्ट में बताने की कोशिश करूंगा क्योंकि पेपर बहुत बड़ा है और इसका आंसर पीडीएफ आपको मिलने वाला है, सो डोंट वरी, ठीक है। सबसे पहले देखिए आपको एक यहाँ पर एक सेंटेंस मिलने वाला है जिसका आपको डायरेक्ट का इनडायरेक्ट कर लेना है। साथ में देखिए second, find out four hidden word having at least four letter from the given word. आपको यहाँ पर लगभग फोर हिडन वर्ड इसमें से आपको ढूंढना है कि जो बहुत ही आसान है, कोई भी स्टूडेंट इसमें से लगभग फोर वर्ड निकाल सकता है। थर्ड में देखिए spot the error and rewrite the correct sentence. आपको यहाँ पर एरर चूज करना है, कौन सा एरर है और इसका करेक्ट यहाँ पर आपको एक सेंटेंस लिख देना है। कुछ यहाँ पर यानी कि गलती की है बोर्ड ने, उसको आपको सुधारना है और एक राइट आंसर लिख देना है। देन वन देखिए फोर क्वेश्चन आपको यहाँ पर arrange the following in the alphabetical order. हर एक स्टूडेंट के लिए बोनस मार्क्स होता है जो कि अल्फाबेट ऑर्डर हर किसी को आता है, तो आपको इसका अल्फाबेट ऑर्डर लिख देना है। इसके बाद देखिए कंप्लीट द वर्ड चेन, आपको वर्ड चेन यहाँ पर कंप्लीट कर लेना है। जैसे कि आपको कॉल आया, कॉल के बाद आप आप लिख सकते हो एल एल रिगार्डेड कोई भी आप वर्ड लिख सकते हो। मान लो आपको कॉल, देन आप लॉ लिख सकते हो। लॉ के बाद डब्ल्यू आता है, डब्ल्यू का आप देन वन ऑल लिख सकते हो। फिर एल आया, एल का आप कुछ भी लिख सकते हो। ऐसे आपको यहाँ पर कंप्लीट चेन करना है। उसके बाद देखिए मैंने आपको कहा डायरेक्ट इनडायरेक्ट भी आपको आता है, तो डू एज डायरेक्टेड देखिए एनी टू, ठीक है। आपको मैं बता दूं डायरेक्ट इनडायरेक्ट आपको इस पेपर में बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे जो आपको मार्क्स देकर जाने वाले हैं। तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट जो ग्रामर का पार्ट है वो आप पूरा यहाँ पर कर लीजिएगा, क्योंकि डू एज डायरेक्टेड आपको हर एक एग्जाम में आता है और टेंथ बोर्ड में तो आपको ज़्यादा मार्क्स देकर जाएगा। Prepare the word register of four word related to given word. आप देखिए यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, क्वेश्चन में लिखा होगा म्यूजिक के रिलेटेड, ठीक है। Prepare the word register of four word related to given word. बस आपको म्यूजिक के रिलेटेड फोर वर्ड लिख देना है, कोई भी लिख सकते हो आप म्यूजिक के रिलेटेड फोर वर्ड, ठीक है। Then one doctor Kalam's own life was nourished by multiple faith. आप देखिए begin the sentence with multiple faith, multiple faith से आपको जो है यहाँ पर आंसर में स्टार्ट कर लेना है और फिर आपको पूरा सेंटेंस लिख देना है जो कि दो मार्क्स का है। Rewrite the sentence by using no sooner than. हर एक पेपर में आपको नो सुनर दैन मिलेगा और आप लिख दीजिए, कंफर्म आपको इस साल भी यह क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। थोड़ा आपको चेंजेस मिल सकता है सेंटेंस में, बट आपको नो सुनर दैन का क्वेश्चन आएगा, एज सुन एज का क्वेश्चन आएगा। दोनों दोनों क्वेश्चन आप पूरा कर लीजिए, दो चार और आप कुछ सेंटेंस पकड़ के उसे ढूंढ के आप एक बार खुद ट्राई करके देखिए कि आपको आ रहा है या फिर नहीं, ठीक है। देन वन देखिए डू एज डायरेक्टेड, हर एक पेपर में आपको इसी टाइप क्वेश्चन देखने को मिलेगा। आप देखिए pick out the modal auxiliary and state its function. आपको कुछ नहीं, मॉडल ऑक्सिलरी यहाँ पर पिक आउट करना है और आप देखिए स्टेट इट्स फंक्शन, उसका फंक्शन इस सेंटेंस में क्या है। सिंपली दो मार्क्स का आपको है। सबसे पहले तो आपने मॉडल ऑक्सिलरी इसमें से यानी कि ढूंढ लेना है, ढूंढते ही उसका यहाँ पर जो फंक्शन क्या है, किस टाइप उसे यूज़ किया जाता है, उस टाइप लिख दिया तो एक मार्क्स और एक मार्क्स आपके दो मार्क्स कवर हो गए। Name and identify the subordinate clause. Then one आपको यहाँ पर देखिए कुछ यहाँ पर क्लॉज रिलेटेड भी आपको यहाँ पर हर एक पेपर में दो मार्क्स के लिए पूछा जाता है बोर्ड के, तो यह भी आप कर लीजिएगा, ठीक है, या आप सेंटेंस पढ़ लीजिएगा। अब आता है यहाँ पर सेक्शन दो जो कि टेक्सचुअल पैसेज है, ठीक है। डोंट वरी, आप पूरा वीडियो वॉच करिएगा, मैं आपको इसका पीडीएफ जो आंसर भरा हुआ है पूरा आंसर पीडीएफ आपको मिलने वाला है। सो डोंट वरी, आपको ओनली यहाँ पर क्या कुछ गाइडलाइन फॉलो करना है, किस टाइप आपको समय की बचत करते हुए पेपर लिखना है, सब कुछ बताया जाएगा। एंड इन शॉर्ट मैं आपको पूरा पेपर समझाऊंगा, इसलिए आपको वीडियो पूरा वॉच करना है। और हाँ, अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाले हर एक पेपर बोर्ड एग्जाम 2024 के इसी चैनल के माध्यम से मिलते रहे। जैसे पेपर वायरल हो जाता है हम आपको इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर टू आप देखिए, read the following passage and do the activities. आपको बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आने वाले हैं जो कि आपको एक्टिविटी सॉल्व करने को बताएंगे। और टेबुलर फॉर्म यानी कि टेबल आपको इसी टाइप टेबल यहाँ पर होते हैं पेपर में। आप देखिए बहुत सारे टेबुलर फॉर्म आपको यहाँ पर आने वाले हैं जो कि आपको आपका टाइम बचाने के लिए बहुत ही मददगार रहने वाले हैं, ठीक है। यस गाइस, बहुत ही हेल्पफुल आपको रहने वाले हैं ये टेबुलर फॉर्म। देखिए complete the given boxes with who said to whom, who said to whom यानी कि किसने किसको कहा। आप देखिए यहाँ पर कुछ आपको पैराग्राफ मिलने वाला है। सबसे पहले आपको मैं बता दूं, पैराग्राफ मत रीड करिए, सबसे पहले रीड करिए क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या दी है, देखिए statement, you look a bit of a wrestler yourself, if you can cook then maybe I can feed you. अब आपने यह पढ़ लिया, उसके बाद ही आप पढ़िए पैसेज, ठीक है। यह भी पढ़, पढ़ लिया आपने, बट ए टू एक्टिविटी भी पढ़ लीजिए और ए थ्री भी पढ़ लीजिए कि क्या कुछ पूछा गया है भाई। सबसे पहले आपको ये पढ़ना है। देखिए complete the cluster diagram mentioning the characteristic of the main character of the passage. ऐसे पढ़ते ही आपको समझ में आ जाएगा कि पैराग्राफ में क्या कुछ दिया है। अब देखिए यहाँ पर क्वालिटीज़ है, देन अनिल है, अनिल है, फिर उसके बाद आप देखिए फिजिकल अपीयरेंस में वो किस टाइप दिख रहा है, टॉल है, ठीक है, तो टॉल है, डॉर्फ है, अनिल, देन वन एज, उसका एज यहाँ पर मेंशन करना होगा। क्वालिटीज़ क्या है, ईजी गोइंग है, हार्ड वर्कर है, क्या कुछ क्वालिटीज़ है आपको लिखना है। तो बस आपने पढ़ लिया, आपको एक समझ में आ जाएगा कि हाँ ओवरऑल हमें पैसेज पढ़ के लिखना आ जाएगा। उसके बाद देखिए ए थ्री, यस, क्या पूछा गया है यहाँ पर, आपको पूछा गया है कि correct meaning of the following word from the given passage, की फ्लैटरी का अर्थ क्या होता है। तो आपको कुछ नहीं, यहाँ पर जो आप पैराग्राफ पढ़ेंगे, पैसेज पढ़ेंगे, वहाँ पर फ्लैटरी आती है, आपको पेंसिल से थोड़ा टिक मार्क कर लेना है और आपने पूरा सेंटेंस पढ़ते ही आपको पता चल जाएगा कि फ्लैटरी का क्या होता है। उसके बाद देखिए अपीलिंग का क्या होता है और डू एज डायरेक्टेड, मैंने बोला आपको हर एक एक्टिविटी में आपको डू एज डायरेक्टेड मिलेगा, उसके रिगार्डेड हर एक एक्टिविटी में क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाला है। और ए फाइव एक्टिविटी जो कि हर एक बंदे को, यानी कि गर्ल्स हो या बॉयज़ हो, क्लेवर हो या फिर आप यानी कि थोड़ा मीडियम टाइप के बच्चे हो, फिर भी आपको ए फाइव एक्टिविटी सॉल्व करना ही है, चाहे आप कुछ भी लिख कर आओ। अब देखिए why do you think Hari Singh gave his most appealing smile. अब देखिए अगर पैराग्राफ में इसका आंसर है तो पैराग्राफ का कुछ भी उठा के लिख दीजिए, अगर आपका जो आंसर है उससे रिलेट नहीं करता फिर भी आपको एक marks examiner checker paper check करने वाला देता ही है, तो आप यह ध्यान में रखिए। अब देखिए हमने पूरा पढ़ लिया, पढ़ते ही यहाँ पर आ जाइए पैराग्राफ में और पैराग्राफ पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। जैसे कि I was still a thief when I met Anil and through only fifteen through okay then one I was an experience and fairly successful hand. अब आपने पढ़ते ही पढ़ते आपको यहाँ पर क्वेश्चन के आंसर दिखना स्टार्ट हो जाएंगे, तब आप टिक मार्क करके लीजिए और टिक मार्क करते ही फटाफट अपने आंसर में यह लिख दीजिए, ठीक है। उसके बाद देखिए मैं इन शॉर्ट में आपको बता रहा हूँ डू एज डायरेक्टेड, ठीक है। इसके बाद हम डायरेक्ट चलेंगे राइटिंग स्किल पर, जो टॉपिक है जो इंपॉर्टेंट है मैं आपको टिक मार्क करके देने वाला हूँ, उसे आप टिक मार्क करके लीजिए, ठीक है। वीडियो अगर आप पूरा देखेंगे तभी आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, वरना आप मार्क्स गेन नहीं कर पाएंगे, आउट ऑफ मार्क्स नहीं ले पाएंगे। अब देखिए डू एज डायरेक्टेड में आपको क्या पूछा गया है, हर एक एग्जाम में आपको पूछा जाता है कि frame W H question to get the underline part. आपको कुछ अंडरलाइन पार्ट दिया जाएगा कि अ नेम, ओके, तो आपको उसको डब्ल्यू एच क्वेश्चन में कन्वर्ट करना है। जैसे कि देखिए I took a new name every month, I took a new name every month, उसका आपको डब्ल्यू एच क्वेश्चन में क्या व्हाट लगेगा, हु लगेगा, हुम लगेगा, आपको उसका एक यहाँ पर डब्ल्यू एच क्वेश्चन बना देना है, ठीक है। आंसर आंसर की में यानी कि आंसर पीडीएफ में आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद देखिए I was an experience hand, underline the determine from the given sentence, underline the deter sorry underline the determiners from the given sentence. आपको कुछ नहीं, अंडरलाइन डिटर्मिनर्स को underline from the given sentence आपको यहाँ पर अंडरलाइन के लिए वन मार्क्स मिल जाएगा, बट आपको underline the determiners, okay. Then one देखिए ए फाइव एक्टिविटी आपको लिख देनी है। उसके बाद हम आते हैं यहाँ पर बी पर, जो कि read the following passage and complete the activity. Activity दी है आपको, सिंपली हम बोल सकते हैं यहाँ पर आप देखिए in Marathi language रिकाम्या जागा भरा, ठीक है। आपको पता है आपको only fill in the blank ही करना है, इस टाइप आपको भर देना है। ओवरऑल आपको यह पैसेज पढ़कर ही आएगा। सबसे पहले तो आपको मैंने जैसे बताया वैसे आप कर लीजिए फटाफट से, आप जो क्वेश्चन दिया है वो पढ़ लीजिए, क्वेश्चन के बाद ही आप अटेम्प्ट करिए पूरा पैसेज, ठीक है। यह बहुत ही आपको हेल्पफुल रहने वाला है आपके एग्जाम पेपर में, ठीक है। बोर्ड एग्जाम में आते ही आप पैराग्राफ पढ़ना स्टार्ट कर देते हो, पैराग्राफ पढ़ते हो, उसके बाद जाते हो आप एक्टिविटी के ऊपर और आपको कुछ समझ नहीं आता। बट आपने अगर एक्टिविटी पहले पढ़ ली कि क्या कुछ पूछा गया है हमको पेपर में, ठीक है, क्वेश्चन क्या कुछ है, तो अगर आपने क्वेश्चन पढ़ लिए तो आप पैराग्राफ पढ़ते ही आपको समझ में आ जाएगा, फिर आप टिक मार्क कर करके आगे बढ़ जाएंगे। उसके बाद देखिए pick out and write any four adjective from the passage, ये भी आपको लिखना आ जाएगा। Do as directed, भाई हम तो परेशान हैं, do as directed इतना सारा आता है। अगर आपने इस पेपर का do as directed भी कर लिया तो सफिशियंट है आपके लिए, बट आपका सबसे पहले बेसिक क्लियर होना चाहिए do as directed का बेसिक कि क्या कुछ आपको डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट करने में क्या कुछ आपको लगने वाला है, ठीक है। पूरा आप मटेरियल पढ़ के जाइए do as directed का और एक्टिव वाइज पैसिव वाइज का। Then one आती है पोएट्री। पोएट्री में आगे बढ़ने से पहले हम जाते हैं राइटिंग स्किल के ऊपर, जो कि हर एक छात्र यही चाहता है कि राइटिंग स्किल के टॉपिक क्या है सर, हमें वही बताइए, क्योंकि पेपर में राइटिंग स्किल बहुत इंपॉर्टेंट है, ज़्यादातर मार्क्स उसी से आते हैं और राइटिंग स्किल सबसे नीचे दिया होता है, सबसे यानी कि आखिर में दिया होता है, उसके कारण स्टूडेंट वहाँ तक पहुँच नहीं पाता। तो यह गलती अगर आप करते हो तो आप फंस जाओगे पेपर में, आउट ऑफ मार्क्स आपको नहीं मिल पाएंगे। यह गलती मत करिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट यही भी करते हैं कि राइटिंग स्किल फर्स्ट ऑफ यानी कि फर्स्ट ऑफ ऑल लिख के आ जाते हैं, बट मैं तो कहूँगा यह मत करिए, आप राइटिंग स्किल को आखिर में ही टाइम बचाइए। सबसे पहले जो आपकी अदर एक्टिविटीज़ है, ठीक है, उसे करिए, क्योंकि अब देखिए, अब अगर आप राइटिंग स्किल ईजिली आप लिख सकते हो, बट आपके पास होना चाहिए टाइम, ठीक है। बट अगर आपने पहले ही ये टाइम गवा दिया, राइटिंग स्किल से पेपर स्टार्ट कर दिया और बहुत सारा टाइम आपका राइटिंग स्किल में चला गया, आप लिखते गए लिखते गए, आपको आएगा, सबको आएगा, आप लिखते गए, बट आपके पास टाइम कम होता है, आप लिखते गए और टाइम आपका चला गया, फिर टाइम आपका इधर कन्वर्ट नहीं हो सकता, आप उसमें कम समय में ज़्यादातर एक्टिविटीज़ ऊपर वाले नहीं कर सकते। इसलिए आप सबसे पहले इसको इतना टाइम देना है, ये करके आप ऊपर वाले सब कुछ जो स्टार्टिंग में एक्टिविटीज़ होते हैं आपका seen passage, unseen passage, poetry वाला, वो सब कुछ सॉल्व करके फाइनली आप आ जाइए राइटिंग स्किल पर। अब देखिए इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप सभी को टिक मार्क कर लीजिए, ठीक है। देखिए लेटर राइटिंग में सबसे पहले आपको आता है इमेजिन you are मानव, कुछ भी आएगा, imagine you are Kavita, imagine imagine you are Madhav. Then one आप देखिए रेसिडिंग एट बी ट्वेल्व, आपको कुछ यहाँ पर दिया है, जैसे कि आपका एड्रेस दिया है। Then one read the given extract, आपको इसी टाइप एक आएगा कि एक एक्सट्रैक्ट मिलेगा celebrating the girls child, okay, by a staff reporter, और आपको कुछ यहाँ पर इन्फो दी है कि क्या कुछ सेलिब्रेटिंग द गर्ल्स चाइल्ड क्या कुछ यहाँ पर हो रहा है, वह आपको एक बार पढ़ लेना है, ठीक है। Then आपको activity A one A two में लिखेगा कि आपको फॉर्मल लेटर लिखना है या फिर इनफॉर्मल। तो आपको टॉपिक तो दे रखा है क्या कुछ टॉपिक है वहाँ पर, क्या कुछ हो रहा है भाई साहब, वो आपने देख लिया। उसके बाद आपको फॉर्मल लिखना है या फिर इनफॉर्मल। तो इनफॉर्मल में देखिए write a letter to your friend, सभी यही चूज़ करते हैं भैया, इनफॉर्मल लेटर लिख दिया फ्रेंड को, हो गया, उसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं, ज़्यादा कुछ हायर लेवल के कुछ टेंस या फिर हायर लेवल के कुछ वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं, सिंपल इस्तेमाल करना है और आपको indirect letter sorry informal letter लिख के आ जाना है, बस यही करिए, इनफॉर्मल लेटर ही लिखिएगा, फॉर्मल के ऊपर देखने की ज़रूरत भी नहीं है।
Information transfer verbal to non verbal, बहुत सारे स्टूडेंट डरते हैं भाई इससे, मत डरिएगा, इंपॉर्टेंट है और सिंपल है। बस मैं तो आपको यही कहूँगा कि आपको यहाँ पर अगर दो मिलते हैं कि verbal to non verbal, non verbal to verbal, सबसे पहले पैसेज पढ़ लीजिएगा, पैसेज में क्या दिखा है। पैसेज से पहले मैंने आपको कहा है कि पैसेज से पहले ओनली एक बार देख लीजिएगा टैब, टेबुलर फॉर्म है क्या, यानी कि टेबल में कुछ इन्फॉर्मेशन दी है क्या, यस दी है। तो सबसे पहले टेबल में जो इन्फॉर्मेशन दी है वो पढ़ लीजिए। सबसे पहले देखिए टर्टल्स एंड टॉर्टोइज, ठीक है, आपको हैबिटेट लिखना है उसका, टर्टल्स और टॉर्टोइज, प्लेसेस फाउंड इन कहाँ पर देखे जाते हैं, then one shell, life span क्या है उनका। बस ईजी है भाई साहब, ईजी है, बस टेबुलर फॉर्म है, उसे ही आप प्रायोरिटी दीजिएगा, यही आप फर्स्ट सॉल्व करिएगा, इंपॉर्टेंट है। एक बार आपने अगर इसे भी सॉल्व कर दिया तो भी आपके लिए बहुत आसानी जाएगी कि अगर कोई भी पैराग्राफ आपको आता है तो आप यहाँ पर पढ़ के उसके रिगार्डेड देख सकते हो। जैसे कि देखिए turtles and tortoise are closely related, they are both reptiles from the same family. आपको सेम फैमिली फैमिली यहाँ पर मिल गई, ठीक है, तो इसे अंडरलाइन कर लिया। The main difference between the two is that turtle is the name given to water driver water dwellers and tortoise is the name given to land dwellers. उसके नेम मिल गए, आपने यहाँ पर उसे भी टिक मार्क कर लिया। They are easily identified by the presence of shell from which their head and limbs post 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 okay. इसी भी आपने शेल रिगार्डेड पूछा था, इसी भी आपने थोड़ा टिक मार्क कर लिया कि भाई शेल रिगार्डेड कुछ दे रखा है तो शेल पे हमने टिक मार्क कर लिया। Turtles are found in Africa and America, आपने टिक मार्क कर लिया, आपका हो गया यहाँ पर एक marks. Its shell is lighter and more streamlined than that of tortoise. आपको दो यहाँ पर दिखे हैं, एक टर्टल एक टॉर्टोइज, दोनों का आपको डिफरेंशिएशन पार्ट दिखा है। बस आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, सिंपली आपको टिक मार्क करते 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 आगे बढ़ना है और फिर जैसे आपका यहाँ पर पैसेज पढ़ना हो गया आपको डायरेक्टली इसके आंसर स्टार्ट हो जाएंगे आना। तो आप थोड़ा यहाँ पर पैराग्राफ अपने आंसर शीट में लिखिएगा और आंसर शीट में पैराग्राफ यहाँ पर थोड़ा यहाँ पर टेबुलर फॉर्मेट लिख के वहाँ पर आंसर लिख के आ जाएगा। आउट ऑफ मार्क्स मिलेंगे और इसमें मार्क्स नहीं काटे जाते, ठीक है। जैसे कि और में देखिए आपको यहाँ पर non verbal to verbal verbal दिखा है, बट आपको यहाँ पर भी टेबुलर फॉर्मेट ही है, तो आप दो में से अच्छा कौन सा है और सिंपल कौन सा है उसे आप सॉल्व करके आ जाइएगा। दोनों इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, दोनों को टिक मार्क कर लीजिए, दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट है तो देख के जाइएगा। इसके आंसर्स आपको ईजिली मिल जाएंगे, जो कि आंसर भरा पीडीएफ मैं आपको देने वाला हूँ। मेक श्योर आप अभी चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को तो लाइक आपको करना है और कमेंट कर दीजिए नेक्स्ट पेपर आपको कौन सा चाहिए या फिर क्या कुछ डिफिकल्टी आ रही है आप कमेंट कर दीजिए। उसके बाद देखिए बी वन आपको prepare a speech to be delivered in your school assembly on the topic. बस आपको टॉपिक दिए जाते हैं सिंपली, क्योंकि 10th क्लास है और पेपर हमेशा हर एक छात्र को देख के बनाया जाता है, ना कि ओनली क्लेवर स्टूडेंट यानी कि बहुत ही होशियार छात्र है, बहुत ही क्लेवर है, उनको देख के ही पेपर नहीं बनाया जाता। सभी के तरफ यानी कि medium to low type student उन सभी को देख कर ही पेपर बनाया जाता है कि सभी पास हो जाए। सो, आपका पेपर इस बार यानी कि 2024 हो या फिर टू थाउजेंड सॉरी 2024 हो या फिर 25, आप सभी के पेपर एज इट इज़ इसी type easy to moderate type ही आना है। तो इस बार 2024 का पेपर ही आपको ईजी ही देखने को मिलने वाला है, सो डोंट वरी। अब देखिए उसके बाद प्रिपेयर अ स्पीच, आपको एक स्पीच यहाँ पर डिलीवर करना है और आपको यहाँ पर टॉपिक बताया गया है कि giving is receiving. Okay, giving is receiving. बस आपको थोड़ा यहाँ पर पढ़ लेना है, टॉपिक में पॉइंट क्या कुछ दिया है, बस पॉइंट पढ़ लेना है। और मैं आप देखिए यहाँ पर writing your counter view in paragraph on the topic shortcut to success is not a wrong choice. Okay, इस टाइप भी आपको यहाँ पर थोड़ा टॉपिक पढ़ के काउंटर व्यू करना है। पैराग्राफ आप देखिए यह भी यानी कि शॉर्टिकल है, छोटा सा है, आप लिख सकते हो। सेक्शन सिक्स में आपको यहाँ पर लगभग क्रिएटिव राइटिंग है, आपको कुछ क्रिएटिव करना है, क्रिएटिव राइटिंग। यहाँ पर देखिए आपको expand theme, do any one of the following, expand the theme. हर एक स्टूडेंट यही करता है, एक्सपांड द थीम कर देता है, यानी कि आपको कुछ नहीं यहाँ पर थीम दे रखी है, आपको इन हंड्रेड वर्ड इसे एक्सपांड करना है। तो टॉपिक इंपॉर्टेंट है, इसे टिक मार्क कर लीजिए। The time to be happy is now. Time regarded आपको हर एक टॉपिक आएगा, उसके रिगार्डेड आप लिख दीजिए। टाइम रिगार्डेड तो आपको थोड़ा पढ़ के ही जाना है कि टाइम रिगार्डेड कोई ना कोई थीम आपको दिया जाएगा, उसका एक्सपांड यानी कि आपको कुछ एक्सप्लेनेशन थोड़ा एक्सपांड करके उसके रिगार्डेड लिख के आ जाना है। अब देखिए न्यूज़ रिपोर्ट में क्या होता है, prepare a news report based on the following. आपको कुछ पॉइंट्स दे रखे हैं, जैसे कि आप देखिए government encourage classroom to to go digital. Yes भाई सही है, न्यूज़ रिपोर्ट आपको करनी है। इस टाइप आप न्यूज़ रिपोर्ट का एक देख के जाइए फॉर्मेट क्या कुछ होता है, सब कुछ आपको इसमें अवेलेबल है, जो कि आपको आंसर की का पीडीएफ भी मिल जाएगा, वह आप देख लीजिएगा, ठीक है। या फिर आप ओवरऑल चाहे नवनीत हो, आपके पास कोई भी डाइजेस्टर हो, इससे भी आप देख सकते हो कि पार्ट क्या है, इसमें आपको क्या कुछ लिखना है, ठीक है। वैसे मैं और एक वीडियो बनाने वाला हूँ जो कि आपका इसी पेपर के यानी के ऊपर होगा, क्योंकि एक वीडियो में बताना इंपॉसिबल है। तो हम राइटिंग स्किल का पार्ट देख लेते हैं। अदर जो एक्टिविटीज़ है आपकी, आपकी पोइट्री है, आपकी पोएम के बाद आप सभी की यहाँ पर जो है सीन पैसेज, अनसीन पैसेज और भी क्या कुछ है इसमें, सब कुछ हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। अभी आपको यही इंपॉर्टेंट टिक करके दे रहा हूँ, यही यही आप इंपॉर्टेंट टिक करके लीजिए, ठीक है। अब देखिए राइटिंग स्किल सबसे इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर देखिए आपको एक स्टोरी डेवलप करना है। नैरेटिंग एक्सपीरियंस में आपको थोड़ा क्रिएटिव वर्क दिया जाता है, जो कि develop a story in about eighty to hundred words with the following beginning. आपको बिगिनिंग वाला पार्ट दिया जाता है, आपको कुछ नहीं यहाँ पर about eighty to hundred word story लिखना होता है। गिव अ सब टाइटल, यानी कि आपको एक सूटेबल टाइटल देना है भाई साहब, एक सूटेबल टाइटल दीजिए और टाइटल आपको पता चल जाएगा। मैं आपको बता दूँ, जैसे कि देखिए Raj was thrilled to get a VIP pass for the concert of his favourite singer. अब देखिए Raj has Raj was thrilled to get a VIP pass, एक पास फॉर द कंसर्ट, एक कंसर्ट होने जा रहा है फेवरेट सिंगर का। तो आप सिंगिंग रिगार्डेड कोई भी एक टाइटल दीजिए, यानी कि sing singing day, singer day, okay, कुछ भी आप टाइटल दे सकते हो। टाइटल आपका पढ़ा भी नहीं जाएगा कि भाई टाइटल यह है, टाइटल दिया है आपने, सिंपली आपको टिक करके एक मार्क्स, टाइटल को जितने मार्क्स होते हैं हाफ या फिर एक मार्क आपको दिए जाएंगे, टाइटल पढ़ा भी नहीं जाएगा आपका, इतना यानी कि फास्ट में पेपर चेक होता है। सो डोंट वरी, आपको ओनली टाइटल देना है कि अब आप सोचते रह जाओगे कि टाइटल क्या देना है, कुछ भी दीजिए आप, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। बी टू देखिए, narrate an experience in about hundred words with the following ending, give a suitable title. बस टाइटल का मैंने आपको पूरा भाषांतर दिया है कि भाई डोंट वरी, टाइटल कुछ भी दीजिए। ये देखिए, and hence I decided never to leave my home. अब आपको इसमें थोड़ा सोचना होगा, ठीक है, क्योंकि आपको एंडिंग दी जाती है ना तो स्टार्टिंग, तो आपको एंडिंग दी है। जैसे कि आप देखिए यहाँ पर narrate an experience in about This words following ending, आपको एंडिंग दी है। And hence I decided never to leave my home without a mask. And आपने कंफर्म किया है कि भाई मैं विदाउट मास्क यहाँ पर मेरा uh, uh, मेरे घर से बाहर नहीं जाऊँगा, ठीक है, मेरे घर कुछ नहीं छोड़ूंगा। तो आपको पूरा यहाँ पर उसके आगे क्या कुछ होना है एक आपको आइडिया आनी चाहिए और आपने वो लिखना है। सो, आप स्टार्टिंग का यह पढ़ के इससे आपको जल्दी आइडिया आएगी, आप कुछ भी इसके बा-, बारे में इसके बाद में कुछ भी लिख सकते हो। तो आप फर्स्ट को प्रायोरिटी दीजिए। और बहुत सारे स्टूडेंट एक गलती करते हैं, भाई साहब आपको यहाँ पर बोला है कि एटी टू हंड्रेड वर्ड्स, तो भाई साहब हम कितना लिखे, देखिए ज़्यादा तीन चार पाँच इतने पेज भर के मत लिखो, ठीक है। सिंपली आपको मैं एक फॉर्मेट भी दूंगा कि किस टाइप यहाँ पर इंग्लिश का पेपर आपका होता है, कितने पेज आपको मिलते हैं, कौन से पेज पे आपको क्या कुछ लिखना होता है। अब देखिए मान लो आप राइट हैंड और लेफ्ट हैंड, ठीक है, आपको एटी टू हंड्रेड वर्ड्स यहाँ पर बोला गया है। देन आप अपना आंसर शीट देखिए कितना बड़ा है, अगर बहुत बड़ा है तो आप ओनली एक पेज भी लिख सकते हो एंड एक, एक एंड हाफ पेज भी आप लिख सकते हो। तो आप यही करिए, ठीक है। मैं आपके लिए एक यानी कि पी वाई क्यू यानी कि प्रीवियस ईयर पेपर 2023, ठीक है, 2023 का इंग्लिश का पेपर जिससे आउट ऑफ मार्क्स मिले हैं या फिर आ, आ, लगभग आउट ऑफ मार्क्स के एक दो मार्क्स कम मिले हैं, उनका मैं पेपर आपके लिए लेकर आने वाला हूँ कि उन्होंने किस टाइप पेपर्स यानी कि सॉल्व किया है और उनको यानी कि उन्हें उन्हें जो राइटिंग स्किल का पार्ट था उनमें कितने मार्क्स उनके कटे हैं, उनको कितने मार्क्स मिले हैं, उन्होंने कितना लिखा था, यह आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाला है। तो मेक श्योर अभी चैनल को सब्सक्राइब करिए। यह हो गया हमारा पार्ट वन और पार्ट टू में हम जो अदर टॉपिक है राइटिंग स्किल को छोड़ के जो भी पैराग्राफ है ये सब कुछ है वो पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि आप तो वीडियो पूरा नहीं देखेंगे, ठीक है, आपके पास टाइम नहीं होगा, मुझे पता है आप बहुत ही बिजी हो, ठीक है, बट टाइम निकाल के आपको देखना है क्योंकि पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिलने के लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाला है। मेक श्योर मैं आपको इसका आंसर पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगा, आप आ जाइए। और आप सभी को रिक्वेस्ट है टेंथ और ट्वेल्थ सभी के लिए एक व्हाट्सअप ग्रुप मैंने बनाया है, ठीक है, जिसमें टेंथ और ट्वेल्थ के सभी कैंडिडेट 2024 और 2025 बोर्ड का प्रिपेयर जो कर रहे हैं वो सभी वहाँ पर जुड़े हुए हैं। तो आप सभी को व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर लेना है, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है, वहाँ पर आपको सभी study material, previous year paper, साथ में मॉडल पेपर 2024, 25 और हाँ आप सभी के 2024 में जितने पेपर वायरल चलेंगे, जितने भी यहाँ पर वायरल होंगे या फिर मेरे पास जितने भी पेपर आएंगे मैं आपको बताने वाला हूँ। मेक श्योर सब्सक्राइब ना और हाँ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करके आप लाइक करके कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, पार्ट टू ज़रूर देखिएगा जो कि इंग्लिश इसी पेपर का पार्ट टू रहने वाला है। Make sure subscribe now. कुछ नहीं, बोर्ड पेपर डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको गूगल या फिर क्रोम पे जाना है, वहाँ पर आपको सर्च करना है Zee news twenty four H dot com. जैसे आप सर्च करते हो आपके सामने एक जी का एक ऑफिशियल होम पेज आ जाएगा, उस पर आपको क्लिक करके सभी पेपर डाउनलोड कर लेना है। अगर आपको कोई पेपर पीडीएफ या फिर सोल्यूशन नहीं मिलता या फिर किसी पेपर पीडीएफ का सोल्यूशन पीडीएफ भी नहीं मिलता तो आपको सेकंड यहाँ पर अपनी जॉब डॉट कॉम आना है। अपनी जॉब डॉट कॉम अगर आप सर्च करते हो तो आपको इस टाइप एक पेज देखने को मिल जाएगा और पेज पर आपको जाना है, वहाँ पर भी आपको all tenth and twelfth Maharashtra board other board के पूरे पेपर यहाँ पर डाले हुए हैं, तो आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। Make sure visit the website and link available in description box.